हुआ हुआ दोस्तों केक्षिदास की गडित प्रश्णावली दुद्दसमुन एक द्रकुन मिती का पर्चिज चैप्टर चल रहा है अर्दिन की किताब उठाते हैं तो उसमें प्रश्ण संख्या उन्नीज मिल जाता है एक मोहत ही मुस्किल प्रश्ण जो समझ में आता है दे को फिर से ले आए हैं इस वीडियो में लेकिन डिस्क्रिप्शन में वो लिंक दिया गया है पुराने वाले वीडियो का तो जाकर करके उसे भी देखिए का ज़रूर और इसे लाइक करना ना भूलिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर ले जाएगा आया चलिए जरूबाद कर करते हैं इस वीडियो की ताकि हम इस प्रेश्न को देख सकें सबसे पहले बात एक तरफुज है तरफुज एबी सी जिसमें बी समकोड है तो बना लिए एक ट्रेंगल हमने बना दिया समकोड तरफुज यहां पर बी को रख दिया बाकि ए और सी कहीं पर भी रखतो कोई फर सब्सक्राइब करें तो चीजों को आपको लिखना होगा यही कि तिरफुज एबी सी में आपको दिया क्या गया है यह जो दिया गया है वो लिख लेते हैं अपना दिखाए देरा चलाई से लिख लेता है एसी प्लिस बी सी बराबर आपको उन्चास मिला हुआ है और एबी बराबर साथ मिला हुआ है इतना लिख लिया अब भी बात यह समझो कि आपको पता है कि इन दोनों का योगफल उन्चास दिया गया है मान लेते हैं कि ये वाली भुजा एक्स हो जाती है क्या मान लेते हैं कि माना अपना जो बी सी है वो क्या है एक्स सेंटिमीटर का है तब हमारा जो एसी है वो कितने का हो जाएगा AC कितने हो जाएगा BCU का मान लियाए X तो AC प्लस X बराबर 49 है X को उधर भेज़ दो तो AC बराबर मिल जाएगा 49 माइनस X क्या ये छोटी सी बात आपको समझने में समस्या हो रही है कि इन दोनों का योगफल 49 है अगर इसका माने X हो क्या है तो ये वाली भुझा 49 माइनस X हो की एक सिंपल से बात है बहुत ही सुरुवात में जब आप BCU पढ़ रहे होते हैं तो ये बताया जाता है कि दो लोगों को योगफल अगर कुछ संथिंग दिया किया है एक भुझा कर मान इतना हो गया तो पूरे में से उसको घटा दो बाग की दूसरा पार्ट मिल जाएगा तो यही बात यहां पर हो रही है कि दो लोगों को योगफल अगर उन्चास है तो एक को एक समाला दूसरा उन्चास माइनस X हो जाएगा अब वही अपना पुराना असा पाथा गोरस से पाथा को औरस प्रमे क्या कहेगा यह देखो 90 डिगरी यहां पर बन रही है नप्यांस के सामने वाला करण होता है या या अपना जो AC स्कॉाइर है वह अके लिए रहेगा और यह अपना BC स्कॉाइर प्लस AB स्कॉाइर अपन साथ साथ रहेंगे ये दोनों साथ साथ रहेंगे AC के मान है 49 माइनस X होल स्क्वार करेंगे BC की वैलू है X होल स्क्वार करेंगे और AB की वैलू है 7 स्क्वार करेंगे यहाँ पे A माइनस B होल स्क्वार फॉर्मूला लगेगा पहले तो 49 इकसटें उन्चास स्क्वायर हुगने इसकॉायर प्लस एकस्कॉायर माइनस दो गूड़तें 49 गुड़ते एकस बराबर क्यों यह wa स्कॉगर है और इए 7 Salt 39 हमको दिखाए देज रहा है एकस स्कॉयर एकस स्कॉयर कट रहा है या ओन्चाई स्कॉयर के धर बीजना है यहां पर इन्चाई यहां पे दो गूड़ते 49 और-ड़ा हो करते ऐइसा कहें लिखते हैं है दो नुझाइव हैं अधारा हां से लगे एक दो अच्छ नौए ड्र अट-ड ऑपर यह और оры यह नचाशत फोर्वर गया उंजास स्क्वायर ठीक है आपकां रिखने के लिए यह तेतने मेहनत की हैं यहां पर मानेस 98 ह्ट लिएते हैं उनचास का वर कर लेते हैं देखो भी यह उनचास लिखेंगे घाते दो लगाने का मतलब है उनचास गुड़ते उनचास करेंगे एसी तो करना है ठीक है तो अगर आपको यह वाला रूल पता हो तब तो बड़े आस प्र इसका मतलब होता है इन दोनों का गुड़ा नौ चोग 36 चानवाई 36 चातेश दोनों पर मैं चातेश चातेश बहात्तर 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 और चुड़ने पर असी होता तो जीरो लगा दो हासल फिर से आठ और फिर इसका मतलब होता है यह चार चोग के 16 चार चोग 16 16 में से 16 में याट जोड़ना पड़ेगा 16 चार 20 चार 24 हो रहा है इतना मिल रहा है और अगर यह समझ में नहीं आया तो पीछे करके वीडियो फिर से देख लो तो यहां पर लिख लेते हैं अपना ओके 24 जिरो एक घटाना है यह बड़ा है यह चोटा है माइनस में है प्लस में घटा देंगे 11 हासल लेंगी 11 12 में से 9 गया यहां बचेगा 9, 9 में से 4 गया, 5, यहां बचेगा 3, 3, यहां बचेगा कितना, 2 ही बचेगा और यह बड़ा था, तो इसलिए वजेसे यहां पर माइनस लेगए और यहां पर माइनस 98 एक्स है माइनस माइनस कट जाएगा एक्स बराबर हो जाएगा एक बाते साथ सत्य निचाट कॉ रहा है दो से कट जाएगा उन्चास आएंगे दो सी यह यहाँ थे साथ सबस्राइब चार उजेगा चार और साथ हो जा रहा है 47 तो साथ से तरह 49 जादा हो जाएगा साथ चर्ण बैयालिस होता है साथ छेंग 42 42 और यह 47 42 पांच और च्शेंग 56 और देखनेके मिलता है यानिक कड़ गया भाग कर लेना भी समझ में आना तो साथ एक साथ साथ से काटो साथ दुनाइय चबूदा साथ दुनाइय चबूदा हो गया मचेगा दो और ये 28 यह साथ चोगा 28 और एक्स बराबर हमको क्या kea 24 यहांपे कितना हो गया 24 यहांपे क्या होगा तो हम दिको भी एक से बराबर 24 आ गया थोirm before अपना हो गया 24 सेंटी मीटर और यह जो एसे दिखाए दे रहा है यह 49 – 24 कर लेते हैं academics चार गयांद 5 और 4 में Hz 25 सेंटीमिटर यहां पर हमको मिल गया कितना 24 और फर इतना मिल गया 25 चैस इसके बरावर 25 मिल गया और इसके बरावर 24 मिल गया कितना हो चाहाँ सिम्पल सा सूल्यूशन है समझ में आ गया होगाँ अब इनकी वैलूज कालना सुरूख करते है साइन ए साइन एक वैलू निकालते हैं साइन एक मतलब क्या होता है आप जब एक कहा जाए तो यहां से इस जिगरे पर आप मानों कि आप यह खड़े हो जब यहां पर खड़े हो तो सामने वाला लंप नीश वाला अधार यह वाला कर्ण और साइन वैलू निकालना है तो लाल बटे कका यहीं सब बताएंगे कका के के ए हो गया लंब बटे कर्ण साइन कहोता है लंब बटे कर्ण इसके लिए लंब यह है कर्ण यह है तो 24 बटे 25 यह हो गया कॉस ए की वैलू निकालनी थी तो कॉस कॉस ए बरहर यहां उस शाइन कहो गया यह कॉस कह गया आधार बटे कर्ण इसके लिए आधार यह है बटे 25 त Advent सी दियान देंगे यह थैन सी की बात कर रह तो तैन ची की बात कर नहीं यह आप यहां खड़े हुए है तो आपrants यह लॉप हो जाए गए यह अधार हो जाए यह तो इधर ऐनुजातर कर तो इधर आधार हो जाएगा नसा कट ही रहता है सामने वाले भूचर लॉंड हो 10 बराबर sin cost 10 लंब बटे आधार होता है इसके लिए लंब 7 होगा आधार 24 होगा तो 7 बटे 24 आपको लिखना होगा और लास्ट वाला सेक सी सेक सी तो यहां से सेक की वेलू देखनी है तो यहां क को साइन कॉस्तें कॉडवे इक तोन पड़े आधार इसके लिए कॉन होगा इतना है तो पंचीष बते 24 यह होसे अधार वोगा तो बस इस विद्वेत calendar नहीं हो तो